हेलो दोस्तो, I am Shuburnath and you are watching World of Tally आज हम लोग सीखेंगे Basic of Tally का First Part Company Basic of Tally का ये सीरीज बहुत पार्ट में आएगा और जिसे अभी तक कुछ नहीं बता है टैली के बारे में वो भी ये वीडियो देखके सीख पाएगा तो हम लोग ये First Part में क्या सीखेंगे कैसे Tally Software को Open किया जाता है, कैसे Company Create किया जाता है कैसे Company Create करने के टाइम पे जो डाटा आप डालते हो उसको कैसे Altar या Modification या Upgrade कर सकते हो कैसे Company को Shutdown किया जाता है, कैसे Company को Open किया जाता है और कैसे Company को Delete किया जाता है आप सभी से मेरा एक दरखास थे कि जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये वो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकोन को दबा दे ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास बहुचे तो चलिए शुड़ू करते हैं टेली सब्सक्राइब इंस्टॉल करने से ये टेली एर्पी 9 बोलके एक शॉटकाट आएगा डिक्स्टॉप में मैं जूम करके दिखा रहा हूँ उसको अगर दो बर क्लिक करोगे तो वो ओपेन हो जाएगा उसके बाद इतना ओप्शन यहां पर दिख रहा है टेली एर्पी 9 में दो भर्षन होता है एक है लाइसेंस्ट भर्षन एक है एडुकेशन भर्षन तो हम लोग एडुकेशन के लिए एडुकेशन भर्षन यूज़ करते है तो यहां पर देखिए बहुत सारा ओप्शन के बीच यह ओप्शन भी आता है वाट की इनुगेशन नल मोट तो यह ओप्शन को हमें सिलेट करना परेगा अभी आप यह डाउन एरो की प्रेस करके भी आप सिलेट कर सकते हो या डबलू के नीचे देखो एक अंडरलाइन है तो इसका मतलब एक ही अंडरलाइन है तो इसके मतलब है आल्ट प्लस डबलू दबाने से भी काम चल जाएगा तो आल्ट प्लस डबलू दबाते है तो देखिए आप जब फर्स बार के लिए टैली ओपन करते हो के बाद आपके लिए पहला काम है कि company को create करना यह टेली का काम ही है company का accounts maintain करना मगर उसके पहले जिस company का आप accounts maintain करना चाहते हो उस company को पहले create करना परेगा तो company info का जो third option है वो है create company अभी यह option select करके अगर enter मार होगे तो आपके सामने एक list जैसा window खुलेगा उसमें पहला option है आपका name और उसके पहले है directory जिसमें आपका company का data save होगा तो यह कुछ करने का ज़रूरत नहीं है name से शुरू करते है तो name मान लो एक company है रोय private limited बोलके उसके बाद option आता है primary mailing details का means postal address का option आता है यह address हम दे देंगे एक यह country इंडिया ही रहेगा state में West Bengal होगा और पिन कोट में यह जगा पिन कोट में उसके बाद contact details में company का जो landline number है वो phone number पे देना परेगा मूबाइल नंबर देना परेगा मूबाइल नंबर पे फैक्स नंबर अगर है तो दो ना है तो मत दो email में email address देना परेगा आजकल email address बहुत सारा businessmen use करता है business के लिए और company का कुछ अलग सा website है तो यहाँ पर दे सकते हो उसके बाद जब भी आप इंटर मार होगे तो right side में करसा चले जाएगा यहाँ पर दो option दिखता है एक है financial year begins from यह क्या है हमारा जो financial year है वो शुरू होता है 1st April से और खतम होता है next year का 31st March पे तो हम लोग अभी 18-19 financial year में है जो शुरू हुआ है 1st April 2018 से और खतम होगा 31st March 2019 में और books beginning from का मतलब है किस दिन से आपका books of accounts maintain होगा बो आपको यह आपे डालना परेगा मान लो मेरा business start हुआ है October से तो मैं date डाल दूँगा और इंटर मारूँगा यह जो security control वाला option है यह हम लोग advanced level पर सीखेंगे हम लोग यह option as such छोड़के नीचे basic currency information में चले जाते है यह पर जो भी है उसको same to same रखके enter मार के सिर्फ आगे के तरप जाना है उसके बाद आप accept कर सकते हो या control A से save कर सकते हो सेफ करने के बाद देखिए यह पर list of selected companies में name of company के अंडर में Roy private limited दिखा रहा है means आपका company आपके सामने तयार हो गया है आप हम लोग सीखेंगे कैसे company का data जो company create करते time पे डाले थे वो modify या alter करना है इसके लिए हम लोग को Roy private limited company जो अभी मैं create किया उसको open करके जी ओटी में खरा रहे के जी ओटी में गेटोए ओफ टेली और उसके बाद अल्टर बुल के एक option आता है उस option को select करके enter प्रेस करना है इंटर मारने के बाद आपका company आपके सामने दिख रहा है अभी और एक बार enter मारो तो जो form company create करने के time पे आपके सामने था वो ही आ जाएगा अभी यहाँ पे आप data बदल सकते हो delete कर सकते हो add कर सकते हो कुछ भी कर सकते हो जैसे मैं यहाँ पे कुछ बदल देता हूँ यह भी बता लेता हो अभी आपको back करने के लिए escape दबाना पड़ेगा फिर से escape दबाना पड़ेगा उसके बाद हम लोग जी ओ टी में फिर से आ जाएंगे अच्छा टैली में बापस जाने के लिए इसके दबाना पड़ेगा और आगे जाने के लिए इंटर दबाना पड़ेगा आपका जो company है वो शटडाउन करने के लिए एक शॉटकार्ट मेतोड है वो है आल्ट एफवान तो जी ओ टी में खरा रहेके आल्ट एफवान दबाने से कॉमपणी शटडाउन हो जाएगा नेम आप कॉमपणी देखिए अभी ब्लैंक दिखा रहा है अभी हम लोग सीखेंगे कैसे खुद का कॉमपणी ओपिन किया जाता है जो पहले से ही बनाया हुआ होता है वैसे तो ये कॉमपणी इंफो जी ओटी से ओल्ट एफवान दबाने से आता है उसके बाद क्या करेंगे हम कॉमपणी इंफो का जो पहला ओप्शन आता है सिलेट कॉमपणी ये ओप्शन हम लोग सिलेट करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो देखेंगे इस कॉम को ढूनने के लिए यह जो नेम में जो ब्लैंक रखा हुआ है इसमें आपका कॉमपणी का नाम लिखे तो देखिए आपका कॉमपणी हाइलाइट हो रहा है तो एंटर मार यह तो देखिए आपका कॉमपणी ओपन हो गया कि उसके बाद इस वीडियो का लास्ट टापिक है हाउ टू डिलीट दा कॉमपणी तो हम लोग सीखेंगे कैसे कॉमपणी को डिलीट किया जाता है कोई भी कॉमपणी को डिलीट करने के लिए पहले उस कॉमपणी को ओपन करना परेगा उसके बाद जीओ टी में ख़रा रहेक Alt F3 दवाना परेगा उसके बाद देखिए यह जो Altar का Option आता है इसको Select करके Enter मारोगे तो जो Company Current Situation में खुला हुआ होगा वो यहाँ पर Show करेगा और एक बार Enter मारोगे तो यह आगया Company Creation का Window तो यहाँ पर Alt D Alt D दवाना परेगा और यहाँ पर पूछ रहा है कि Delete Yes तो एक बार Enter मारोगे उसके बाद दिखाएगा Are you sure? अगर आप Yes करते हो तो Delete हो जाएगा अगर आप No करते हो तो Back हो जाएगा तो हम लोग Delete सीखेंगे तो इसको Yes करना परेगा Yes करने के बाद देखिए यहाँ पर जो Name of Company है यह ब्लैंक हो गया Means आपका Company अभी नहीं मिलेगा आपको देखिए एक बार चेक कर लेते हैं Select Company का जो Option यहाँ पर दिख रहा है इसको एक बार Enter मारो और आपका जो Company था Roy यह नहीं आ रहा है Roy Private Limited यह नहीं आ रहा है और दिखा रहा है Spelling Error Means इसका existence अभी नहीं है जाने से पहले हम लोग Tally Software को Open करना तो सीख लिया अगर हम लोग Close करेंगे कैसे उसके लिए Keyboard से Escape दबाना परेगा Escape दबाते ही यह एक Option आएगा Quit आप अगर Keyboard से Y प्रेस करो तो भी चलेगा या इंटर प्रेस करो तो भी चलेगा तो बंद हो जाएगा हम लोग जल्दी लोटेंगे Basic of Tally की Next वीडियो के साथ